Good morning students last class में हमने देखा कि किस तरह से एक नेचुरल कलामिटी यानी कि अर्थक्वेक गुजरात में स्ट्रक होता है 26 जनवरी 2001 में और उसकी वजह से कितना डिस्ट्रक्शन होता है। आज के वीडियो में हम देखेंगे कि जब इस न्यूज़ के बारे में, इस डिज़ास्टर के बारे में सब पूरे वर्ल्ड को पता चलता है तो किस तरह से लोग आते हैं, अपना हाथ आगे बढ़ाते हैं हेल्प करने के लिए।
गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम लेसन नंबर फोर्टीन को आगे कंटिन्यू करेंगे। लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि किस तरह से जो अर्थक्वेक अराइव होता है स्ट्राइक होता है गुजरात में। कच्छ के एरिया के जो विक्टिम हैं वो अपनी आप बीती बताते हैं। अब हेल्प अराइव्स यानी अब जब उनके लोगों को पता लगा कि गुजरात में इतना भयंकर अर्थक्वेक आया है तो लोगों ने मदद करना शुरू करी। For some days after that, people from cities kept coming to see that what had happened. They came with food, medicines and clothes. Everyone used to rush to take these things. The clothes that we got were very different. We had never worn such kind of clothes before. People from different groups from the city helped us to put up the tents. Staying in these plastic tents in the cold winter months was very difficult. यानी वो बताते हैं कि लोग जो हैं मदद के लिए काफ़ी समय तक आते रहे गाँव में। वो अपने अपने पुराने कपड़े या खाने पीने की चीज़ें दान करते रहे और लोग दौड़े दौड़े आते थे इन सब चीज़ों को लेने के लिए। वो कहते हैं कि जो हमें क्लोथ्स मिल रहे थे, वो जो हम पहनते हैं, उनसे काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट थे। हमने इस तरह के कपड़े कभी नहीं पहने थे क्योंकि ये गाँव था और सिटीज़ के लोग अलग तरह का पहनावा रखते हैं। ये बताते हैं कि कुछ लोग जो उनमें से आए थे वो साइंटिस्ट थे और वो ट्राई कर रहे थे ये फाइंड आउट करने की कि क्या अभी और अर्थक्वेक आने के चांसेस हैं। लोग उनसे बार बार बात करते थे और उनको सजेशंस देते रहते थे। और उन्होंने भी सजेशन दिया था कि गाँव में जो बिल्डिंग्स हैं उनको वो दोबारा से बनाई जाए। तो इंजीनियर और आर्टी आर्किटेक्ट्स ने बहुत सारे स्पेशल डिज़ाइन के घर बताए और लोगों को कहा कि इस डिज़ाइन के अगर आप घर बता, बनाते हैं, बनवाते हैं हमसे तो आप लोगों को नेक्स्ट टाइम जब अर्थक्वेक आएगा तो कोई डिफ़िकल्टी नहीं होएगी इतनी ज़्यादा डिफ़िकल्टीज नहीं होंगी। बट गाँव के लोगों ने ये चीज़ों को रिफ्यूज़ कर दिया क्योंकि वो डरते थे कि अगर ये इंजीनियर लोग हमारे घर बनाएँगे तो हमारा घर, हमारा जो गाँव है कभी भी पहले जैसा दोबारा नहीं दिख पाएगा, क्योंकि उन लोगों की सोच और गाँव वालों की सोच में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस था।
इसीलिए विलेजर्स ने आ, सोचा कि वो अपने घर खुद बनाएँगे मगर इन आ, इन लोगों की हेल्प ज़रूर लेंगे। और इन लोगों की हेल्प से वो गाँव का जो स्कूल है जो डिस्ट्रॉय हो चुका था उसे भी बनाने की उन्होंने सोची। सबने बहुत मेहनत करी एक साथ काम किया और उन्होंने अपना विलेज को रीबिल्ड कर लिया। कुछ लोगों ने खुदाई करी, कुछ कुछ लोग क्ले लेके आते थे, कुछ क्ले और कावडंग को मिक्स करके लार्ज केक्स बनाते थे कच्चा हाउसेस बनाने के लिए। इस तरह से हाउसेस उन्होंने बनने लगे और उन्होंने धीरे धीरे उन हाउसेस पे वाइट वॉश किया और उनको डेकोरेट किया स्मॉल स्मॉल डिज़ाइन से, जिस तरह से गाँव के घरों में हुआ करता है। हमारे चैप्टर का नेक्स्ट टॉपिक है कि what will you do यानी अगर आपके साथ जैसमा जैसा कुछ होता है, यानी आप ऐसी सिचुएशन में आते हैं कि आपके एरिया में अर्थक्वेक आता है, तब आपको क्या करना चाहिए? तो सबसे पहला पॉइंट दिया है if possible leave the house and go out in open ground अगर पॉसिबल हो तो अपने घर को छोड़ के ओपन खुले मैदान में आपको जा, चले जाना चाहिए। और अगर पॉसिबल नहीं है तो आप लोग घर में ही किसी बड़े फर्नीचर जैसे टेबल हुआ उसके नीचे उसको टाइटली पकड़ के बैठ जाइए। इसकी ये ऐसा इसलिए क्योंकि ये हैवी रहते हैं और ये स्लिप नहीं होते हैं आसानी से, है ना? और नेक्स्ट is कि अगर आप कार में हैं, कार में ड्राइव कर रहे हैं तो आपको कार को उसी समय के लिए, कुछ समय के लिए रोक देना चाहिए जब तक कि ये अर्थ का शेकिंग नहीं रुक जाता है। आपको स्कूल में या कहीं और अर्थक्वेक के बारे में कुछ बताया गया है? यदि हाँ तो आप इसके लिए लिख सकते हैं। नेक्स्ट who helped यानी आप जो विक्टिम है वो बता रही हैं कि किन किन लोगों ने हमारी मदद की। तो ये जो है भुज अर्थक्वेक की टीवी रिपोर्ट है अहमदाबाद में ये अर्थ की रिपोर्ट है, यानी ये कच्छ के इलाके के रहने वाली है, लेकिन ये टीवी रिपोर्ट है जो कि अहमदाबाद के इलाके की है, जो कि टेलीविज़न पे आई थी। So this is the report जो अहमदाबाद में जो अर्थक्वेक जो हुआ था वो गुजरात में मॉर्निंग में हुआ था। इस रिपोर्ट में बताया गया है कि इसमें आ, कम से कम थाउजेंड लोग जो हैं वो इंजर्ड हुए थे। आर्मी जवान्स को बुलाया गया था जो लोग इंजर्ड हुए हैं, ये जो मलबों के नीचे दबे हुए हैं उन्हें निकालने के लिए। और इवनिंग तक दो सौ पचास बॉडीज़ जो हैं वो निकाल ली गई थी इन बिल्डिंग्स से, के नीचे से।
इट ऐसा डर लग रहा था, इस, इसमें ऐसा लिखा हुआ है कि it is feared that several thousand people may still be trapped, यानी कई हज़ार लोग स्टिल इन मलबों के नीचे दबे हुए हो सकते हैं। हो सकता है वो ज़िंदा हों, हो सकता है वो मुर्दा हों, लेकिन इनके नीचे दबे हुए हज़ारों लोग और हैं। Rescue efforts are on. There is perhaps no building in the city which has not developed cracks, यानी सिटी में ऐसी कोई बिल्डिंग नहीं है जिसमें क्रैक्स ना, ना आए हों। The situation in Bhuj is even worse. Bhuj में इस, इससे भी ज़्यादा ख़राब हालात हैं। People are running around in shock and panic. Within an hour of the earthquake, the fire engines had reached and started work along with the local people. Offers to help are coming from all the corners of the country and abroad. यानी इस तरह की जब न्यूज़ेज़ आती हैं या टेलीविज़न पे दिखाया जाता है या किसी मैगज़ीन्स में न्यूज़ छपती है या न्यूज़पेपर्स में न्यूज़ छपती है, तो उस वजह से सारे वर्ल्ड को किसी भी घटना या दुर्घटना के बारे में जानकारी लग जाती है और लोग जो हैं वो हेल्प के लिए तैयार हो जाते हैं। इसीलिए इस आर्टिकल को बहुत इम्पोर्टेंस दी गई है और ये एक आर्टिकल है जो कि शायद विक्टम ने पढ़ा होगा और उन्हें, उन्हें अच्छा लगा होगा पढ़ के, तो इसे हमारे चैप्टर में शो किया गया है। यहाँ हमें अर्थक्वेक के अलावा भी अदर नेचुरल जो कलेमिटीज़ होती हैं, जैसे कि ड्रॉट है, फेमाइन है, इनके बारे में जानकारी दी गई है कि और कौन-कौन सी नेचुरल कलेमिटीज़ होती हैं। और हमसे क्वेश्चन पूछे गए हैं कि क्या हमारे, हमारे कोई जान पहचान वाला या नेबरहुड में या हम खुद ने इस तरह की किसी नेचुरल कलामिटी को फेस किया है। और जैसे कि फ्लड हो गया, अर्थक्वेक हो गया, फायर हो गया, साइक्लोन हो गया, इस तरह की जो घटनाएँ दुर्घटनाएँ होती हैं, इन्हें क्या हमने फेस, फेस किया है, और अगर हमने फेस किया है तो उसके हमको एक्सपीरियंसेस नोटबुक में लिखने हैं। और अगर हमने नहीं फेस किया है, आ, हमारे आसपास कुछ ऐसी घटनाएँ घटी हैं जिनके बारे में हमें जानकारी है, तो भी हमें उन्हें अपनी नोटबुक में लिखना है। That is all for this chapter and we shall study the next chapter in the next class.
तो आज के वीडियो में हमने देखा कि किस तरह से नेचुरल कैलामिटीज़ की वजह से जो है लोगों को काफ़ी कुछ अपना लूज़ करना पड़ा, लाइफ में काफ़ी सारा लॉस फेस करना पड़ा, और उसके बाद उनको जो वर्ल्ड है, पूरा वर्ल्ड, उसकी तरफ से उनको किस तरह से हेल्प मिली और उन्होंने अपनी लाइफ को रीस्टार्ट किया।